Okay, so today's topic is schmitt trigger. देखो, हमें आगे कुछ सर्किट्स की ज़रूरत पड़ेगी अपने सी आर ओ को पढ़ने के लिए, तो उसके लिए पहले हम कुछ अपने सर्किट्स को पढ़ेंगे, ठीक है ना। उसमें से पहला कौन सा है, schimitt trigger. तो schimitt trigger को चलो हम इनिशियल यानी बेसिक से पढ़ते हैं कि schimitt trigger की एक्चुअल में हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, क्या काम है जो schimitt trigger करता है, ठीक है ना। इसको हम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं। देखो जैसे देखो, ये हम पढ़ चुके हैं, डिफरेंशियल एम्पलीफायर हम पढ़ चुके हैं ना। डिफरेंशियल एम्पलीफायर क्या करता है, जो हमारे इनपुट में इन्वर्टिंग और non invert inverting and non inverting terminal पे जो हमारे इनपुट्स होते हैं उसके डिफरेंस को क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। कौन सा, डिफरेंशियल एम्पलीफायर, ठीक है ना। तो इसमें देखो ये हमारा डिफरेंशियल एम्पलीफायर बना हुआ है, यहाँ फोर वोल्ट और टू वोल्ट है। यहाँ पर क्या है, V naught equal to A. A क्या है, हमारा एम्पलीफाइंग फैक्टर है। ए से क्या करता है, दोनों दोनों के डिफरेंस को एम्पलीफाई करता है, तभी तो हुआ डिफरेंशियल एम्पलीफायर। डिफरेंस को क्या करता है, एम्पलीफाई करता है। अब ए कुछ भी हो सकता है, दो तीन चार पाँच छः सात दस बारह, कुछ भी हो सकता है ना। ये एम्पलीफाइंग फैक्टर है, ये डिपेंड करेगा हम कैसा सर्किट डिजाइन करते हैं ओप एम्प वाला। तो हमने यहाँ से अपना इनपुट दिया एक फोर वोल्ट और प्लस टू वोल्ट यहाँ पर गया, तो यहाँ पर क्या हुआ, V one minus V two plus का टू वोल्ट बचा और ए से एम्पलीफाई हो गया, मतलब two A, V naught equal to क्या है, टू ए। तो ये सिग्नल हमने एक constant signal two A draw कर दिया, ये हमारा क्या हुआ, आउटपुट आया। लेकिन इसमें हमें प्रॉब्लम क्या आ सकती है, देखो let's suppose again ये हमारा क्या है, डिफरेंशियल एम्पलीफायर है, ये we one है और ये we to है और ये we not है। अब क्या हुआ, let suppose हमारा एक we one जो है वो थोड़ा डिस्टर्ब सिग्नल हो गया है ना, डिस्टर्बेंस उसमें काफ़ी ज़्यादा आ गए, और एक हमारा we to है ही है। तो अब यहाँ पर क्या आएगा, V naught equal to A V one minus V two. तो अगर हमारे किसी एक इनपुट में भी डिफरेंस और जो डिस्टर्बेंस आ गए तो देखो आउटपुट पे भी हमारे क्या आ जाएंगे, डिस्टर्बेंस आ जाएंगे। बस यही डिस्टर्बेंस हटाने के लिए कि हमें डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए, हमें एक कांस्टेंट सिग्नल चाहिए, या तो कांस्टेंट पॉजिटिव कांस्टेंट हो या निगेटिवली कांस्टेंट हो, लेकिन हमें एक कांस्टेंट अगर हमें सिग्नल चाहिए तो हमें सिग्नल्स किसके लिए कांस्टेंट सिग्नल जनरेट करना है। तो हमने किसका निर्माण किया था, हम तो हमने क्या बनाया, schimitt trigger हमने बनाया, क्योंकि हमें क्या चाहिए, आउटपुट में कांस्टेंट सिग्नल चाहिए, डिस्टर्बेंस सिग्नल्स नहीं आना चाहिए हमारे आउटपुट में, ऐसा सर्किट हमें डिजाइन करना है। तो देखो हमने फिर क्या किया, अब ये हमने एक कंपरेटर डिज़ाइन किया, ठीक है ना। कंपरेटर में तो क्या किया, ऊपर प्लस वी सैचुरेशन और माइनस वी सैचुरेशन है, वी इन है, और देखो वी इन, वी इन हमने दो टाइप के सिग्नल दिए हैं, एक बार हमने साइन वेव दी है और एक बार हमें डिस्टर्ब सिग्नल दिया हुआ है, ठीक है ना। एक्चुअल में sine wave is also like a disturb signal, ठीक है ना। हमें अगर हमें हम साइन वेव का एक का एक कांस्टेंट आउटपुट अगर बना लें तो हमें इसका भी एक कांस्टेंट आउटपुट मिल जाएगा। तो हमने क्या किया, कंपरेटर बनाया ओपैम्प से ही। देखो कंपरेटर का काम क्या है, कंपरेटर की मेन क्वालिटी ये लिखा हुआ है। देखो यदि इनपुट सिग्नल ग्रेटर देन ज़ीरो है, अगर इनपुट सिग्नल हमारा क्या है ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब ज़ीरो से बड़ा है, ये, ये लाइन ज़ीरो को शो कर रही है, ये टी वाली है ना, यहाँ पर तो वी क्या है ज़ीरो है। अगर वी ज़ीरो से ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा हमारा आउटपुट वी सैचुरेशन। अगर वी ज़ीरो से कम है तो आउटपुट क्या हो जाएगा माइनस वी सैचुरेशन। देखो यही तो है। अब इस सिग्नल्स देखो वी इन को, वी इन में देखो क्या है, पहले इसको हम लेट सपोज देखो ज़ीरो कर लेते हैं, टी बाई टू है ये, और ये क्या है टी, ठीक है, टाइम पीरियड है ना, टाइम पीरियड है, ये हाफ टाइम पीरियड है। तो इसको भी यहाँ कर लेते हैं ज़ीरो, इसको कर लेते हैं टी बाई टू, ठीक है ना, और इसको कर लेते हैं टी। अब देखो ये सिग्नल है यहाँ पे, ठीक, ज़ीरो से टी के बीच क्या है, V in greater than zero है। ज़ीरो से टी बाई टू के बीच जो हमारा इनपुट वोल्टेज है वो ज़ीरो से ज़्यादा है। अब जब ज़ीरो से ज़्यादा है, है ना, लेट सपोज ये क्या है, लेट सपोज ये वी वोल्ट है, है ना, ज़ीरो से ज़्यादा है, तो देखो ज़ीरो से ज़्यादा होगा अगर हमारा, तो हमारा ये कंपरेटर क्या करता है, अगर ज़ीरो से ज़्यादा है तो सिग्नल हमारा क्या होगा प्लस वी सेट। अगर ज़ीरो से इनपुट ज़्यादा है तो देखो ज़ीरो से टी बाई टू के बीच क्या है V saturation, V S A T, ये क्या है, ये plus V saturation, V sat लिखा हुआ है ये, ठीक है ना, प्लस का वी सैचुरेशन, ये क्या है प्लस का वी सैचुरेशन है पूरा। हमेशा क्या रहेगा कांस्टेंट एक सिग्नल रहेगा वी सैचुरेशन। अब देखो टी बाई टू पे क्या हुआ, अचानक टी बाई टू पे अचानक हमारा सिग्नल क्या हो गया निगेटिव हो गया, मतलब ज़ीरो से क्या हो गया, मतलब कम हो गया ना। और जैसे ही ज़ीरो से if V in less than zero तो क्या we out हो जाएगा माइनस वी सैचुरेशन। तो देखो यहाँ पर हमारा सीधे कहाँ, कहाँ गया माइनस वी सैचुरेशन पे कांस्टेंट हो गया। ये क्या है माइनस का वी सैचुरेशन, क्लियरली दिखना रहा हो तो ये क्या है माइनस का वी सैचुरेशन, ठीक है ना।
ये हो गया, ये हमारा किसका आ गया, एसी का। अब हम ऐसे डिस्टर्ब सिग्नल को देख लेते हैं, जैसे मैं पहले डिस्टर्ब सिग्नल आ रहा था, डिस्टर्बेंस सिग्नल आ रहा है। अब इसका हमने आउटपुट देखो क्या होगा, ये हमेशा क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, वी इन हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, जीरो से ज़्यादा है, तो इसका क्या आउटपुट आ जाएगा, when input signal is greater than zero then output signal is equal to plus V saturation. देखो हमेशा हमें वी आउटपुट क्या मिला है, कांस्टेंट सिग्नल मिल गया। तो ये कंपैरेटर का हमें काम समझ में आया। हमने एक कंपैरेटर सिग्नल ड्रॉ, हमें एक कंपैरेटर सर्किट डिजाइन कर लिया, लेकिन अभी हम यही नहीं रुके, हमें और थोड़ा इंप्रूवमेंट चाहिए थे। देखो कैसे इंप्रूवमेंट होंगे, हमें ट्रिगरिंग चाहिए थी। ट्रिगरिंग कुछ स्पेशल कंडीशन में ट्रिगरिंग, ट्रिगरिंग मतलब कब सिग्नल हमारा जीरो से वन जाएगा और वन से या हाई से लो जाएगा या लो से हाई जाएगा, मिनिमम से मैक्सिमम और मैक्सिमम से मिनिमम। ट्रिगरिंग कहते हैं जब सिग्नल हमारा मैक्सिमम से मिनिमम जाए और फिर मिनिमम से मैक्सिमम, इसी इन्हीं दो पॉइंट्स को क्या कहते हैं, ट्रिगरिंग कहते हैं। तो हमें एक ट्रिगरिंग सिग्नल डिजाइन करना, तो हमने क्या किया, कंपैरेटर तो डिजाइन किया, कंपैरेटर ये रहा हमारा। कंपैरेटर में एक हमने क्या कर दिया, एक पॉजिटिव फीडबैक लगा दिया। मतलब ये देखो, comparator with positive feedback, comparator with positive feedback called schmitt trigger operational amplifier. देखो नॉन इन्वर्टिंग इसलिए बोला है क्योंकि सिग्नल हमारा किसमें है, देखो वी इनपुट किसमें दिया गया है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, इसलिए हमने इसको क्या बोला है, non inverting schmitt trigger operational amplifier. अब देखो इस, अब ये इसमें हमें मेन क्या बेनिफिट्स मिले इस सिग्नल को देना, हमने फिर से एसी सिग्नल्स का ही हम इसमें अभी आउटपुट ड्रॉ करेंगे, ठीक है ना। अब इसमें schimitt trigger पे हमारे दो ट्रिगरिंग लेवल हो गए। हमने इस यहाँ पर इस सर्किट ऐसे डिजाइन किया कि इसमें दो ट्रिगर लेवल हो गए। देखो प्लस we set और माइनस we set तो है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, सिंपल सा हो रहा था, जैसे ही सिग्नल जीरो से ज़्यादा है तो we set saturation, जैसे ही सिग्नल जीरो से कम है तो माइनस we saturation. लेकिन देखो इसमें क्या है, इसमें ट्रिगरिंग, इसमें ट्रिगरिंग सिर्फ दो कंडीशन में होगी। अगर सिग्नल हमारा यहाँ ट्रिगरिंग कब हो रही थी, जब जीरो से ज़्यादा और जीरो से कम हो रहा था। यहाँ ट्रिगरिंग कब कितनी हो गई, जब सिग्नल we saturation से ज़्यादा होगा तब सिग्नल क्या होगा, जब we saturation से, देखो when triggering level दो है, कौन सा, signal goes greater than V saturation, जब सिग्नल we saturation से ज़्यादा जाएगा तब ट्रिगर होगा सिग्नल, और जब signal minus V, V saturation से कम होगा तब ट्रिगर होगा। सिर्फ इन दो कंडीशन में ही ट्रिगर होगा। अभी हम देखेंगे ट्रिगर है ना, ट्रिगर मतलब जीरो से वन और वन से जीरो होगा। सिर्फ दो कंडीशन में ही सिग्नल अपने आप को चेंज करेगा, जब सिग्नल प्लस we set से ज़्यादा हो जाए या सिग्नल माइनस we set से कम हो जाए, ठीक। अब इसमें आउटपुट किस आधार पर होगा देखो, if V in is greater than plus V sat, अगर जो इनपुट वोल्टेज है, देखो ये इनपुट वोल्टेज हमने ड्रॉ किया है डॉटेड में, अगर डॉटेड वाला जो हमारा इनपुट सिग्नल है we saturation से ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा, we out हो जाएगा प्लस we set. अभी वहाँ हमने जीरो जो लिखा था ना, V in greater than zero, यहाँ पर क्या है, वी इन ग्रेटर देन, अगर V in greater than plus V sat हो जाएगा तो हमारा आउटपुट क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, मतलब प्लस we saturation हो जाएगा। और अगर वी इन हमारा less than minus V saturation हो जाए तो क्या हो जाएगा आउटपुट, माइनस we set. अब देखो इसको डिजाइन करते हैं, बात ट्रिगर की हो रही थी ना। अब देखो पहले हम इस, इस सिग्नल को छोड़ते हैं, सिर्फ यहाँ से यहाँ तक के सिग्नल को, इसको हम बाद में जैसे सिग्नल हमारा रिपीट हो रहा होगा तो फिर डिजाइन करेंगे। हम पहले ट्रिगरिंग लेवल पे आते हैं। हमारा ट्रिगर कब हो रहा है, जब हमारा सिग्नल we saturation से ज़्यादा होगा। तो ये सिग्नल यहाँ से यहाँ के बाद क्या हो रहा है, we saturation से ज़्यादा हो रहा है हमारा इनपुट सिग्नल, ठीक है। तो आउटपुट सिग्नल क्या होगा, अगर हमारा सिग्नल we saturation से ज़्यादा है तो आउटपुट सिग्नल हमारा क्या होगा, प्लस we saturation. मतलब देखो जैसे ही हमारा signal input signal V saturation ज़्यादा हुआ तो हमारा आउटपुट क्या आ गया, V saturation, constant V saturation रहा। अब देखो यहाँ तक तो रहा, लेकिन देखो यहाँ तक तो हम आ गए, लेकिन अब हमें अब ध्यान देना हमारा ट्रिगरिंग कहाँ होनी है, या तो we saturation से ज़्यादा हो या फिर we saturation से कम सिग्नल हो। तो अभी वी अभी तो ट्रिगरिंग हो नहीं सकती, यहाँ तो ट्रिगर हो गया सिग्नल पॉजिटिव we saturation, लेकिन यहाँ पे देखो अभी ट्रिगरिंग यहाँ पे नहीं होगी क्योंकि हमारा we input we saturation से कम नहीं है अभी। तो ट्रिगरिंग नेक्स्ट वाली कहाँ होगी, जब we saturation से कम होगा, मतलब देखो यहाँ पर है ना, इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, जो इनपुट सिग्नल है वो हमारा we saturation से कम हो रहा है। तो देखो यहाँ तक तो कोई ट्रिगरिंग नहीं होगी, यहाँ तक हमारा सिग्नल कांस्टेंट रहेगा, ये हमारा आउटपुट रहा कांस्टेंट। अब क्या हुआ हमारा अचानक से we input क्या हो गया, ये डॉटेड लाइन we saturation से कम हो गया। तो अब जब we input we saturation से कम हो रहा है तब क्या हो जाएगा, V output equal to minus V saturation, मतलब देखो सिग्नल हमारा क्या हो जाएगा, माइनस we saturation पे आ जाएगा। ये हमारा आ गया माइनस we saturation पे। अब फिर क्या माइनस we saturation है, अभी देखो ट्रिगर नहीं हुआ। अब नेक्स्ट देखो, अब ट्रिगर कब होगा, नेक्स्ट ट्रिगर, ट्रिगर सिर्फ दो केस में हो सकता है, जब ज़्यादा हो जाए सिग्नल या तो कम हो जाए। तो यहाँ तो ना वी सच, ना तो प्लस we saturation से ज़्यादा हो रहा है सिग्नल और ना ही यहाँ पर क्या हो रहा है माइनस we saturation से कम हो रहा है, तो यहाँ पर ट्रिगरिंग तो होगी नहीं। नेक्स्ट ट्रिगर कहाँ होगा, यहाँ पर होगा। अब यहाँ पर सिग्नल देखो फिर क्या हुआ, जो हमारा इनपुट सिग्नल है we saturation से ज़्यादा हो रहा है तो फिर से ट्रिगरिंग हो जाएगी, तो फिर से और ट्रिगरिंग क्या होगी, प्लस we saturation.
और फिर सिग्नल सेम वही रिपीट होगा ना। तो हमारा ये देखो आउटपुट सिग्नल मिल गया हमें, है ना, ये रहा। अब हम इसके आगे का ड्रॉ कर सकते हैं। देखो इसके आगे क्या है, ये यहाँ तक था, इसके आगे तो निगेटिव था ना, तो बस इसके आगे हमने ये सिग्नल ऐसे आया होगा। ये हमारा क्या ड्रॉ हो गया, आउटपुट सिग्नल ड्रॉ हो गया हमारा schimitt trigger का, non inverting schmitt trigger operational amplifier. तो मतलब क्या किया देखो इसने, इसने एक साइन वेव को क्या कर दिया, एक स्क्वायर वेव में कन्वर्ट कर दिया। schimitt trigger का मेन काम यही होता है, स्क्वायर वेव को किसमें कन्वर्ट करना, एक स्क्वायर वेव में कन्वर्ट करना, ठीक है ना। हमने यहाँ लिख लिया we out, और किसके रिस्पेक्ट में, we input के रिस्पेक्ट में ये सिग्नल हमने लिया है। We output किसके, वी इन के रिस्पेक्ट में। ये तो हमारा कौन सा हो गया, नॉन इन्वर्टिंग। अब अब हम देख लेते हैं कौन सा सा inverting schmitt trigger operational amplifier. ये देखो, अब देखो हमने इसमें देखो पहला क्या था, कंपैरेटर है किसका, पॉजिटिव फीडबैक, पॉजिटिव फीडबैकिंग है, और क्या है ये non inverting, oh sorry inverting, inverting है तो इनपुट कहाँ दिया जाएगा, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, माइनस पे वी इन, ठीक है। इस आप बना भी सकते हो नहीं भी, इसका कोई काम हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, ठीक है ना। इसका, इसका इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं है, ठीक है ना। हमने इसीलिए यहाँ ग्राउंड कर दिया है, तो अब सिर्फ इतना ही सर्किट सफिशियंट होता है। ओके, ये तो हमारा डायग्राम है किसमें, inverting schmitt trigger operation amplifier का। देखो फिर इसमें अब क्या काम का, इन्वर्टिंग है तो अब क्या हो रहा होगा, जस्ट रिवर्स काम हो रहा होगा। मतलब पहले क्या हो रहा था, when V in, when input V saturation से ज्यादा हो रहा था तो हमारा आउटपुट क्या हो रहा था, प्लस वी सैचुरेशन हो रहा था। लेकिन यहाँ क्या होगा, we output जब इनपुट हमारा we saturation से ज्यादा जाएगा तो we output क्या हो जाएगा, minus V sat, just reverse उसका। और V in goes less than minus V sat तो अब क्या होगा, प्लस we set. उसमें क्या हो रहा था, माइनस we set हो रहा था, किसमें, नॉन इन्वर्टिंग वाले में। देखो ये था नॉन इन्वर्टिंग। देखो जब हमारा V in greater than plus V sat था तो we out क्या था, प्लस we set. इसमें क्या हो रहा है, V out minus V sat हो रहा है सेम कंडीशन में। फिर देखो V in less than minus V sat, V in less than minus V sat पे we output क्या हो रहा है, प्लस we set. यहाँ क्या हो रहा था, minus V sat, just reverse हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये क्या है, inverting schmitt trigger operational amplifier. तो अब देखो इसका आउटपुट देखते हैं। अब मतलब ट्रिगरिंग देखो कहाँ पे होगी, जब V in goes, V input V saturation से या तो ज्यादा होगा या फिर कम होगा, इसी लेवल पे ट्रिगरिंग इसी लेवल पे होगी।
ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अब फिर अभी इस, इस वाले पार्ट को छोड़ देते हैं, देखेंगे क्या होगा। हम ट्रिगरिंग लेवल से आते हैं। अब यहाँ पर देखो क्या है, वी इनपुट जो हमारा डॉटेड इनपुट है वो क्या है, वी सैचुरेशन से ज़्यादा हो रहा है। वी इनपुट वी सैचुरेशन से ज़्यादा होगा तो वी आउटपुट क्या हो जाएगा, माइनस वी सेट। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, माइनस वी सेट। मतलब देखो यहाँ पर हमारा सिग्नल माइनस वी सैचुरेशन होगा, ये minus V saturation, V saturation पे गया, ये सिग्नल गया, वी सैचुरेशन पे गया, वी सैचुरेशन पे गया, वी सैचुरेशन। अब देखो फिर से ट्रिगरिंग वाला हमारा लेवल आ गया। ट्रिगरिंग क्या हो रही थी, अगर सिग्नल हमारा माइनस वी सेट से कम हो, देखो V input goes less than minus V sat, तो क्या होगा, V output plus V sat पर ट्रिगर हो जाएगा। मतलब सीधे अब यहाँ से कहाँ हो जाएगा, प्लस वी सेट पे। तो हमारा इनपुट आ गया, जो हमारा आउटपुट कहाँ चला गया, प्लस वी सेट पे चला गया। अब देखो प्लस वी सेट पे चला गया। अब अभी कोई ट्रिगरिंग, कोई ट्रि-, अब देखो फिर ट्रिगर हो जाएगा, है ना। देखो फिर ट्रिगर हो जाएगा, तो क्योंकि अब क्या है, जो हमारा वी इनपुट है प्लस वी सेट से ज़्यादा हो गया है, तो अब क्या होना चाहिए, फिर माइनस वी सैचुरेशन आ जाएगा, तो फिर से नीचे आ जाएगा हमारा इनपुट, और फिर से माइनस वी सेट रहेगा, फिर क्या हो जाएगा, देखो फिर कम हो गया, तो फिर क्या हो जाएगा, प्लस वी सेट। ठीक है, चलो अब देखो हम इसको ड्रॉ करते हैं। इसके पहले कहा था, देखो इसके पहले सिग्नल में यहाँ तक था, यहाँ से क्या था, ये पॉजिटिव ही था, तो हमने इसको ड्रॉ कर दिया। तो हमारा ये सिग्नल क्या ड्रॉ हो गया, ये स्क्वायर वेव ड्रॉ गई किसके लिए, इन्वर्टिंग schimitt trigger. ये हमारा इनपुट है, इनपुट हमने इनपुट के रिस्पेक्ट में क्या, वी इनपुट के रिस्पेक्ट में वी आउटपुट ड्रॉ कर लिया। फिर से क्या आ गया हमारा, स्क्वायर वेव आ गया। देखो तो schimitt trigger क्या है, schmitt trigger is a comparator circuit implemented by positive feedback. Comparator में पॉजिटिव फीडबैक अप्लाई करने के बाद it is an active circuit which convert an analogue input signal to digital output signal. देखो ये एनालॉग सिग्नल है, यानी एसी सिग्नल को digital zero one zero one high low high low में है ना, और to convert sine wave into a clean square wave, sine wave to a clean square wave. ठीक है ना, ओके थैंक यू।